नमस्कार, NewsClick में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम इतिहास के पन्ने मेरी नज़र से। हम लोग अक्सर आजकल कर रहे हैं कि सिर्फ मेरी नज़र नहीं रहती है, मैं बल्कि गाइड करता हूं किसी विशेषज्ञ को उसके साथ नज़र रखने के लिए। तो आज मेरे साथ तनूजा कोठियाल जी हैं जो अंबेडकर यूनिवर्सिटी में इतिहासकार हैं, मिडेवल history के बहुत मशहूर जानकार और एक्सपर्ट हैं। हम बात करेंगे अभी प्रोवोकेशन है वाराणसी में। जी हाँ, मैं वाराणसी बोलता हूँ, हालांकि आमतौर पे लोग बातचीत पे काशी बोलते हैं, लेकिन काशी विश्वनाथ टेम्पल कॉरिडोर में उसके इनॉग्रेशन के समय modi जी ने, जो हमारे प्रधानमंत्री हैं, अपने भाषण में कहा था कि जब जब इतिहास में औरंगज़ेब आया है तो उसके जवाब में शिवाजी खड़ा हुआ है, जब जब कोई और आया है तो हमारे हिंदुओं की तरफ से भी कोई राजा खड़े हुए हैं। ये एक स्ट्रेट मिडेवल history जो हमारा एक बहुत इंपॉर्टेंट पीरियड है हिंदुस्तान की राजनीति में, उसको स्ट्रेट बाइनरी में ढालने का कि इस्लामिक पीरियड है। ये नहीं देखना कि इस्लाम बहुत सेंचुरीज से हिंदुस्तान में अलग-अलग तीन रूट से आए, ट्रेड के रूट से आए, सबसे पहले दक्षिण भारत में आए, फिर रूलर्स लेके आए, और फिर फाइनली बहुत महत्वपूर्ण है एक सूफी ट्रेडिशन भी एक किस्म का इस्लाम लेके आया। इन सब चीज़ों के बात नहीं होती है, बस ये होता है कि जैसे कि तनूजा जी और हम लोग बात कर रहे थे थोड़ी देर पहले कि या तो अलाउद्दीन खिलजी थे या उसके बाद स्ट्रेट अवे औरंगज़ेब आ जाते हैं, और इसमें भी हम सिर्फ उनको उसी ढांचे में डालते हैं कि ये लोग आए, हमारे हिंदुओं के मस्जिद, ए, हिंदुओं के मंदिर तोड़ दिए और अपने मस्जिद बना दिए। एक तरह से अपना धर्म को आके हमारे समाज पे, हमारे हिंदू समाज पे थोप दिया, और अब हमारी बारी है इसको रिडीम करने की। हमारे जो मंदिर थे उनको, उनके रेस्टोरेशन के लिए हम कैंपेन करेंगे। पिछले 35 साल से ये कैंपेन चलता आ रहा है। राम जन्मभूमि के, अ, कंधे पे ये आंदोलन चला है, और आज के हिंदुस्तान में जो भी मुद्दा, जो भी डिविसिव मुद्दा है, उसके बुनियाद में अगर हम जाएं तो कहीं ना कहीं हमको राम जन्मभूमि मूव-, मूवमेंट या उसका जो आंदोलन था उसके जड़ में वो हम पाएंगे। तनूजा जी के साथ हम बात करेंगे जिस प्रधानमंत्री ने जिस सहजता के साथ औरंगज़ेब को हिंदुत्व ताकतों के मोस्ट विलेनस कैरेक्टर के तौर पे पुनः एक बार पोर्ट्रे किया।
जो पॉपुलर जो इंप्रेशन जो औरंगज़ेब के बारे में जो फैलाया जाता है, जो पॉपुलराइज किया जाता है, वो शायद आप लोगों को जो इतिहासकार हैं जिन्होंने सीरियस स्टडी की है औरंगज़ेब के, उससे आपको काफ़ी डिफ्रेंशिएट करके आप देखते होंगे। तो अगर हम स्ट्रेट अवे आपको ये पूछें कि औरंगज़ेब वास्तव में क्या थे, ना वो विलेन थे और ना ही वो कोई सेक्युलर हीरो थे, शायद बीच के ग्रे एरिया में एग्जिस्ट करते हैं औरंगज़ेब, और उसी को समझने की जरूरत है।
हम्म। हम्म।
तो आपकी मदद के साथ मैं खुद और हमारे श्रोताओं को मैं समझाना चाहता हूँ।
हम्म। जी, धन्यवाद। ये जो आपका जो सवाल है उसको आ, कुछ लेवल पे मैं जिस तरह से हम क्लासरूम में बच्चों से बात करते हैं मैं वहाँ पर भी ले जाना चाहती हूँ।
जी बिल्कुल,
तो पहली बात ये है कि जो हिंदुस्तान का जो इतिहास है, जिस हिसाब से उसको हम तीन भागों में बांट के पढ़ते हैं, स्कूलों में भी पढ़ाते हैं, ancient history, medieval history, modern history, तो उसका जो एक पुराना रूप था उसमें अक्सर ये जो समीकरण इस तरह से बिठाया जाता था कि एंशिएंट इतिहास जो था वो हिंदू काल का इतिहास था, जो मध्यकालीन इतिहास था वो मुस्लिम काल का इतिहास था, और जो उसके बाद अंग्रेज आ गए और अंग्रेज जो हैं वो भारतीय समाज को आधुनिकता की तरफ ले गए, प्रोग्रेस की तरफ ले गए।
जी। जी बिल्कुल, British, हम्म। जी, वो और उसके बाद अंग्रेज आ जाते हैं। जी।
और ये जो अर्ली जो कॉलोनियल हिस्टोरियोग्राफी है, अंग्रेजों ने जो भारत का इतिहास लिखा, उसमें इस तरह के डिविजन्स बने।
हम्म। किए गए।
अब ये जो जब इतिहास लिखा जाने लगा, जब उन्नीसवीं शताब्दी में जब भारत का इतिहास लिखा जाने लगा, तो उस समय जो ब्रिटिश राज्य जिस तरह से बन रहा था उसको अपने बनने की, कि अंग्रेज़ों के आने की क्या ज़रूरत पड़ी, उसका जस्टिफिकेशन देने के लिए उन्होंने एक तरह से जो मध्यकाल था भारतीय इतिहास का, और ख़ास करके जो मुगल साम्राज्य के जो आखिरी कुछ साल थे, उसको उन्होंने एक ऐसे पीरियड के रूप में बताना शुरू किया कि इसमें तो सब कुछ गलत था, केओस था, और देखो कैसे राजा थे, और उसमें औरंगज़ेब जो है वो एक बड़े एक महत्वपूर्ण फिगर के तौर पर उसके बीच में आ जाते हैं।
हम्म।
इसके बाद जो नेशनल हिस्टोरियोग्राफी है, जिनमें जैसे जदुनाथ सरकार जो हैं एक इम्पॉर्टेंट हिस्टोरियन हैं, उनका भी एक बड़ा फोकस जो है वो औरंगज़ेब की पर्सनालिटी के ऊपर है कि वो किस तरह के राजा थे, उनकी दूसरे समुदायों के साथ किस तरह के संबंध थे, इसके अलावा जो उन्होंने किस तरह से जो है, जो मतलब उनका बहुत लंबा समय था जिसमें उन्होंने राज्य किया, उस दौरान में उन्होंने काफ़ी समय दक्कन में बिताया, तो जो उनकी कैंपेन्स थी उस, उन्होंने किस तरह से मुगल साम्राज्य को कमज़ोर किया, ये सारे मुद्दे, और कैसे जो उनके जो वंशज थे वो कमज़ोर निकले, तो इन सारी चीज़ों के चलते जो है औरंगज़ेब हमेशा से एक इम्पॉर्टेंट फिगर के तौर पर बने रहे।
जी। हम्म। हम्म।
काफ़ी सारी जो डिबेट्स जो मध्यकालीन इतिहास की हैं और जो पर्टिकुलरली मुगल साम्राज्य को लेकर के होती हैं, वो औरंगज़ेब के ऊपर सेंटर करती हैं, जबकि मुगल साम्राज्य उनसे पहले भी काफ़ी था और उनके बाद भी काफ़ी रहा।
जी।
लेकिन औरंगज़ेब और उनकी नीतियाँ जो हैं वो बड़ा एक बिल्कुल पर्सनालिटी पे फोकस पे बन जाता है।
जी। मतलब पर्सनालिटी पे फोकस रहा, पॉलिसीज़ पे कम रही।
अगर हम ध्यान से देखें औरंगज़ेब के काल को, एक लंबा काल है,
सबसे लंबा काल था पूरे मुगल पीरियड में।
कंटेंशियस काल है, क्योंकि उसके पहले जो है वो बैटल ऑफ सक्सेशंस होती हैं, अपने पिता को उन्होंने कैद किया,
हाँ। जी। जी।
दक्कन में लड़ाइयाँ हुई, सारी भाई के साथ उनका जो भाइयों के साथ जो उनके संबंध थे उसको लेकर के।
भाई के साथ समस्या रही। हम्म।
लेकिन अगर हम उनकी पर्सनालिटी से हटा करके राज्य की तरफ देखें और उस काल की तरफ देखें तो ये काल जो है अपने आप मुगल इतिहास में काफ़ी महत्वपूर्ण काल है, जो सत्रहवीं शताब्दी का अंत और अठारहवीं शताब्दी की शुरुआत की जब हम बात कर रहे हैं, क्योंकि जो मुगल साम्राज्य का ढांचा है, जिसको कि हम एक शुरू में हम मान के चलते थे कि वो एक बिल्कुल एक केंद्रीकृत सेंट्रलाइज ढांचा था, उसमें धीरे धीरे हमें समझ आता है कि जो अलग अलग फैक्शंस हैं, चाहे वो सिख हैं, चाहे वो मराठा हैं, चाहे वो जाट हैं, वो मजबूत होते जाते हैं और मुगल साम्राज्य की जो वीकनेस है उसके कई सारे कारण निकलते हैं, वीकन होता है,
हम्म। जी। शुरुआत, बिल्कुल। हम्म। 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 जी। तो तो सेंट्रलाइजेशन वीकन होती है और फेडरलिज्म की अर्ली फेडरलिज्म हम कह सकते हैं कि उस तरह के रीजनलिज्म, ओके।
रीजनलिज्म जिसको कहना चाहिए वो स्ट्रांग होता है। तो इस दौरान में अगर हम देखें कि किस तरह से औरंगज़ेब फंक्शन कर रहे हैं, तो सतीश चंद्रा ने बहुत जो एक सीनियर हिस्टोरियन थे, उन्होंने काफ़ी एक महत्वपूर्ण काम, बिल्कुल बिल्कुल वो एक तरह से गुरु हैं इस आ, हम सभी लोगों के।
हम्म। जी। मिडिवल history के मतलब बिल्कुल हाँ।
तो उन्होंने जो पार्टीज एंड पॉलिटिक्स एक बहुत पहले किताब लिखी, तो उसमें उन्होंने एक्चुअल जो हिसाब किताब जब उन्होंने किया तो उन्होंने एक्चुअली दिखाया कि औरंगज़ेब के दरबार में दरअसल हिंदू मनसबदार, राजपूत मनसबदारों की संख्या जो है वो पिछले कई जो मुगल बादशाह थे उनके समय से दरअसल ज़्यादा थी, क्योंकि एरिया बढ़ता जा रहा था, जागीरदारी का जो एलोकेशन है वो बढ़ता जा रहा। तो ऐसा कोई हमें कारण नहीं दिखता कि उन्होंने कोई बहुत ज़बरदस्त डिस्क्रिमिनेशन किया हो।
तो ये तो कॉन्फ्लिक्ट हो गया एक तरह से कि एक तरफ तो हम लोग आज के समाज में उसमें लेबल करें कि ये इस्लामी दौर था, लेकिन जबकि अगर हम लोग रूलिंग क्लासेस की अगर रिलीजियस प्रोफाइलिंग करें तो उसमें हमको मिलेगा कि लोकल लेवल पे जो रूलिंग क्लासेस उसमें मेजॉरिटी नॉन मुस्लिम थे, हिंदू थे।
बिल्कुल, क्योंकि क्योंकि जब हम इतिहास को जब हम आ, आ, बिल्कुल मतलब एक प्रोपेगेंडा की तरह जब हम पढ़ते हैं तो ये जो इंट्रिकेसीज होती हैं, जो अंदर में जो इतिहासकार एक्चुअली किताबों को खोल करके देखते हैं, जो नंबर या छोटी छोटी बातों को देखते हैं, उनको हम नहीं देखते हैं।
बिल्कुल।
तो बल्कि जैसे बहुत सारा जो आ, आ, जो हम हम लोगों की बहस होती है वो औरंगज़ेब के जो क्या संबंध थे अन्य समुदायों के साथ, पर्टिकुलरली हिंदुओं के साथ और सिखों के साथ में भी, इस बात पर हम लोग बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं।
जी।
दरअसल अगर आप देखें गुजरात का इतिहास देखें तो आपको और भी जगहों पे जो औरंगज़ेब के समय का इतिहास देखें तो हमें ये भी पता चलता है कि औरंगज़ेब का जो ने जो प्रोसिक्यूशन किया, एक ख़ास किस्म की ऑर्थोडॉक्सी जो औरंगज़ेब के अंदर थी, जो कि सुन्नी इस्लाम के को वो थी और उसको लेते हुए हमको पता चलता है कि बहुत सारे समुदाय जैसे शिया, जैसे बोहरा, जैसे खोजा, हमें बहुत सारे सूफी हिंदू नहीं थे, हमें पता चलता है कि उनके संबंध इन समुदायों के साथ भी बहुत ज़्यादा खराब थे।
हम्म। वो थी, वो हमें एक्सेप्ट करना चाहिए। उनके टारगेट में हिंदू सिर्फ़ नहीं थे। जी।
हमें पर्सिक्यूशन के बहुत सारे इंस्टेंसेस हमें मिलते हैं।
जी।
तो एक खास किस्म की ऑर्थोडॉक्सी थी और अगर हम औरंगज़ेब का कंपैरिजन उनके हम इस हम आज के समय में कैसा राजा होना चाहिए, क्या वो सेक्युलर थे या नहीं, हम इस तरह की बहसों में जब हम पढ़ते हैं तो दरअसल हमें औरंगज़ेब का कंपैरिजन उनसे पहले वाले जो मुगल बादशाह हैं उनसे भी करना चाहिए।
हम्म। कांस्टेंट जक्स्टापोज किया जाता है कि अच्छे Akbar, good Akbar versus villain Aurangzeb.
हाँ। हम्म।
तो ये किस हद तक वैलिड है?
देखिए, there is इस बात में कोई भी संदेह नहीं है कि देर कि औरंगज़ेब का जो रेन है या जो उसकी जो पर्सनालिटी है उसमें एक ऑर्थोडॉक्सी है।
जी। यस। हम्म।
इसमें कोई और जो कि एक तरह से ये जो कंपैरिजन जो किया जाता है ये काफ़ी हद तक जो है अगर हम देखें किस तरह की ओपननेस हमें akbar के काल में मिलती है, जहांगीर के काल में मिलती है, तो उनके कंपैरिजन में ऑर्थोडॉक्सी औरंगज़ेब के पर्सनालिटी में और उनके डिसीजंस में ज़्यादा है, इसमें कोई इसमें कोई संदेह नहीं है।
जी। जी।
हम्म एक इंक्रीज हो रही है, एक खास किस्म की पोजीशन पे औरंगज़ेब अपने आप को रख रहे हैं वीज़ा-वी अपने से पहले वाले राजा जो अन्य समुदाय हैं, इस्लाम की अंडरस्टैंडिंग, इन सारी चीज़ों में औरंगज़ेब अपने आप को एक खास जगह पे रख रहे हैं।
हम्म। जी।
तो इसमें कोई संदेह नहीं है कि है। लेकिन अक्सर होता क्या है कि जब हम एक तरह का पोस्टर बॉय बना देते हैं औरंगज़ेब को, तो पहली बात ये कि बात औरंगज़ेब से शुरू of bad Islam, of bad you know of of a bad way of ruling, तो बात आप औरंगज़ेब से शुरू करते हैं और बात वो धीरे धीरे करके akbar तक भी चली जाती है।
हम्म। Poster boy of bad Islam. Hmm.
तो आप सीधा एक वो बना देते हैं।
Hmm hmm. और खिलजी तो है ही मतलब।
खिलजी तो खैर हैं ही, लेकिन फिर akbar जिनको हम कहते हैं कि वो एक अच्छे बादशाह थे, धीरे धीरे करके बात वहां भी पहुंच जाती है कि आप akbar रोड को भी बदल दीजिए कि akbar क्या थे।
हाँ। हम्म।
तो हम ये जो सटल डिफरेंसेस हैं, जो कि अंतर हैं अलग अलग बादशाहों में, उनके आ, काम करने के तरीकों में, उनकी अंडरस्टैंडिंग में, उन सारी चीज़ों को हम किनारे कर देते हैं।
जी।
और एक आ, कहना चाहिए कि एक तरह का मतलब आ, जो आसानी से जिसको आप फिट कर सकें एक पर्टिकुलर किस्म की अंडरस्टैंडिंग में, उस तरह का व्यू जो है वो हम लगातार देते चले जाते हैं।
जी। हम्म। जी।
इतिहासकार जब पढ़ते हैं इस काल को तो वो इन सारी चीज़ों की इंट्रिकेसीज, इन सारी चीज़ों की सटलिटीज, क्या अंतर था, मतलब akbar से जहांगीर में क्या अंतर होता है, जहांगीर से शाहजहां में क्या अंतर होता है, औरंगज़ेब के बाद का काल भी अपने आप में बहुत कॉम्प्लेक्स है और उसमें भी आ, सबसे कॉम्प्लेक्स काल वही है क्योंकि उसमें हम देखते हैं कि
जी। जी। मेरे ख्याल से सबसे कॉम्प्लेक्स वही है क्योंकि हमको समझ में नहीं आता कि क्यों डिसइंटीग्रेशन होता है उस पूरे पीरियड में।
सिर्फ ये नहीं, क्योंकि हम यूरोपियन कॉलोनियलिज्म का जो जो इम्पैक्ट है उसका हम देखते हैं।
सर का दौर शुरू होता है वो समझ में आता है, बिल्कुल।
इनफैक्ट अगर हम देखें तो लोग जो हैं ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं अगेन इन इंट्रिकेसीज पर। पर औरंगज़ेब का काल जो है वो जिसको कि हम चाइल्ड्स वॉर कहते हैं, वो मतलब वो एक अकेला एक ऐसा बादशाह है जिसने अंग्रेज़ सेना को एक्चुअली पराजित किया।
जी।
तो ये चीज़ें जो है क्योंकि हमको कन्वीनियंट नहीं लगती हैं इसलिए हम इनका ज़िक्र नहीं करते हैं। अक्सर हम मानते हैं कि इतिहास जो है वो सबके बस का आ, खेल है।
जी। <clears throat> जी, मैं याद करता हूँ, मैं मतलब आपको सुनते हुए, मैं अपने स्कूल के दिनों में अपने इतिहास के क्लासेस को याद कर रहा था और क्या समझे थे, तो उस समय तो एक इम्प्रेशन प्रेजुडिस का जो मुसलमानों के प्रति जो प्रेजुडिस है, जो हमेशा से रहा है, आ, उस फ्रेम में औरंगज़ेब को फिट किया जाता था।
हाँ। हाँ।
पिछले पैंतीस छत्तीस सालों से, ख़ासतौर से जिस पीरियड में हिंदुस्तान में कम्युनलिज्म एक बहुत बड़ा मुद्दा बन के आया, मेरा पर्सनल एंगेजमेंट राम जन्मभूमि आंदोलन और इससे जुड़े हुए और संघ परिवार का जो इतना बड़ा विस्तार हुआ जो हमको देखने को मिला, जिसकी वजह से आज हिंदुस्तान की रा, राजनीति का जो बेसिक जो मूल इवोल्यूशन हुआ है, रिकॉन्फ़िगरेशन जो हुआ है, इसके पीछे शुरुआत होती है वाराणसी से, ख़त्म होती है मथुरा से।
हम्म।
पूरा का पूरा जो और और सोमनाथ तो है ही, सोमनाथ का तो रेक्टिफिकेशन हो गया, वो तो सरदार पटेल ने वहाँ पे कर दिया, तो वो वो एक क्लोज्ड चैप्टर है, लेकिन ये अभी भी लाइव चैप्टर है।
हम्म। हम्म।
Varanasi to Mathura, that's long corridor, बीच में अयोध्या था, अयोध्या हैज बीन रिजॉल्व, वहाँ राम मंदिर बन रहा है। ठीक टैक्टिकली दिसंबर 23 में लोकसभा अगले चुनाव के ठीक कुछ महीने पहले उसमें श्रद्धालुओं की एंट्री शुरू हो जाएगी। यहाँ पे अभी प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट पे भी अटैक्स शुरू हो गए। तो औरंगज़ेब को ये जो कॉरिडोर है, टेंपल मॉस्क कॉरिडोर, इसमें हमको समझना ज़रूरी है, इस कॉरिडोर में घुसना हमको बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हम औरंगज़ेब को अगर हम विलेनसली प्रोटे मतलब पोर्ट्रे करें, जैसा कि हिंदुत्व की ताकतें कर रहे हैं, तो हमको उसी तरह से उसके कॉन्ट्ररी जो सेकुलर नैरेटिव है उसमें हमको औरंगज़ेब को सेकुलराइज शायद नहीं करना चाहिए या नहीं किया जा सकता है।
हाँ।
तो राइट पर्सपेक्टिव इस जो सबसे हिंदुस्तान के जो कंटेंशियस इशू है, इसमें हम लोग औरंगज़ेब को कैसे आप फिट करते हैं या कैसे समझाएँगे आप?
आ, हाँ। आ, इसको करने के लिए फिर से मैं थोड़ा सा औरंगज़ेब को डिसेंटर करना चाहती हूँ, क्योंकि हम हमेशा बात जो है घुमा फिरा के हाँ अलाउद्दीन और औरंगज़ेब पे हम बात बिल्कुल।
बिल्कुल जी, शुरू वहीं से होती है वहीं पे खत्म होती है। हम वही बात कर रहे थे कि पर्सनालिटी से ज़्यादा पॉलिसी किस हद तक हाँ
एक लॉन्ग टर्म, एक जो जिसको कहना चाहिए एक लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव है, उसकी ज़रूरत हमें है।
उठाया जाता है अक्सर ये हमको सुनने को मिलता है इस पत्रकार कि साहब इन्होंने तो हमारी मंदिर तोड़ के वहाँ ज्ञानवापी मस्जिद बना दी और यहाँ पे हमारी कृष्ण में की जन्मभूमि जन्म स्थान को तोड़ के यहाँ पे अपनी ईदगाह खड़ी कर दी।
हाँ। बिल्कुल। हाँ, इस बारे में 2-3 बातों को मैं कहना चाहती हूँ।
जी।
पहली बात ये कि बहुत सारे समाज, सिर्फ हमारा ही नहीं, बहुत सारे देशों समाजों में जो जहाँ पे बहुत सारे समुदाय रहते हैं, इतिहास जो होता है वो कॉन्फ्लिक्ट रिडन होता है। कुछ ना कुछ समस्याएँ समुदायों में होता है, कोई ऐसा समाज नहीं है।
हाँ मेरे ख्याल से कोई ऐसा समाज नहीं है जहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट
और हम सभी को अगर आ, आ, मतलब लोग जो हैं इतिहास को लेकर के एक आ, आ, उस उस कॉन्फ्लिक्ट में इतिहास को प्लेस करने की कोशिश करते हैं और उसको आज के संदर्भ में इतिहास को बीच में ला करके और उसको आ, उस कॉन्फ्लिक्ट को लेकर के उसको बढ़ाना चाहते हैं या सॉल्व करना चाहते हैं।
जी।
अ, तो पहली बात यह है कि मुझे एज एज ए हिस्टोरियन अगर मैं ट्रेस करती हूँ और टेम्पल डिसेक्रेशन और टेम्पल डिस्ट्रक्शन जो है वो भारतीय इतिहास में एक बड़ा मुद्दा रहा है, लेकिन इसकी जो अगर हम जड़ें देखें या अगर हम इसका इतिहास देखें तो इसका इतिहास सोमनाथ से बहुत पहले से है।
जी। जी। हम्म। बिल्कुल।
हम्म, अगर हम जो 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 अर्ली मिडीवल इंडिया जिसे कहते हैं, हम ट्राइपार्टाइट वॉरफेयर तक भी जाते हैं तो हमें हम देखते हैं कि क्योंकि जो मंदिर जो पूजा के स्थान थे वो एक तरह से पॉलिटिकल पावर और उसके अलावा फाइनेंशियल पावर के सेंटर्स, वेल्थ सेंटर्स थे।
हम्म। जी। हम्म। वेल्थ सेंटर्स थे।
तो अक्सर जो है जब एक राजा दूसरे राजा को हराते थे, चाहे वो हिंदू राजा ही क्यों ना हो, वो कभी वहां से मूर्ति ले जाते थे और मूर्ति ले जाकर के अपने राजधानी में लगा देते थे, क्योंकि इससे ये साबित होता था कि हमने उनको हराया।
तो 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 जी। जी।
कभी वो उनके मंदिर में अपने डेटी की मूर्ति लगा देते थे, तो ये एक हेजेमनी एस्टैब्लिश करने का सिंबल हो जाता था।
वो उन पर अपनी हेजेमनी एस्टैब्लिश करने का सिम हाँ। और वही इसी कारण से शायद इंग्लैंड में भी आपको अलग अलग जगह हमारे ट्रेजर्स मिलेंगे देखने को।
बिल्कुल। तो अब ये जब हम देखते हैं कि इस लंबे इतिहास को देखते हैं तो दरअसल जो जिस तरह से हम मध्यकाल की जो घटनाएं हैं, जो टेम्पल डिसेक्रेशन की या टेम्पल डिस्ट्रक्शन की जो घटनाएं हैं, अगर हम उनको उसके एक लंबे इतिहास के तौर पर देखें तो वो ऐड करती हैं, जो पहले घटनाएं हुई उनके साथ में वो जुड़ जाती हैं।
हम्म।
ये कोई नई बात नहीं थी, पहले से होती आ रही थी और आगे के समय में भी हुई। दूसरी बात यह है कि इसमें कोई दो राय नहीं है कि टेम्पल डिसेक्रेशन और टेम्पल डिस्ट्रक्शन मध्यकाल में भी हुआ, जिस तरह से टेम्पल कंस्ट्रक्शन भी हुआ।
हम्म। लेकिन वो स्टेट पॉलिसी के तहत हुआ या नहीं हुआ?
स्टेट पॉलिसी के तहत आमतौर पे वो इन्वेजन्स में या जो मतलब विक्ट्री का जो हिस्सा था उसके तौर पर वो हुआ।
हम्म। धर्म का प्रचार करने के लिए हुआ या
धर्म का प्रचार करने के लिए इतना नहीं, जब जितना कि अपनी आप अपनी जो विजय है उसको एस्टैब्लिश करने के लिए आमतौर पर हुआ।
अपनी हाँ उसको एस्टैब्लिश करना।
आ, दूसरा हम ये देखते हैं कि पर्टिकुलरली जब हम मुगल काल में आते हैं तो आ, आ, जो मतलब जो संख्याएँ जिस तरह की हम देखते हैं कि कितने टेम्पल्स का डिसेक्रेशन हुआ या कितने टेम्पल्स का डिस्ट्रक्शन हुआ, ये एक बड़ी संख्या है।
जी। हम्म।
आ, लेकिन अक्सर जो है हम इसके साथ साथ में हमें ये भी देखना चाहिए कि आ, कितने मंदिरों का निर्माण इस काल में साथ में हो रहा था, कितनी पेट्रनेज जो है, जैसे वैष्णव जो संप्रदाय है, अगर हम देखें कि मुगल बादशाहों की जो पेट्रनेज थी, चाहे वो मथुरा में हो, चाहे वो ब्रज एरिया में हो, चाहे वो अन्य समुदाय अन्य जगहों में हो, एक ज़बरदस्त पेट्रनेज जो है इन आ, इन मंदिरों के प्रति भी साथ में होती थी।
जी।
तो ये एक तरह से गिव एंड टेक जो है एक तरह से वो चलता रहता था।
हम्म। मुगल काल में हुआ और औरंगज़ेब के समय में भी पेट्रोनेज मिला उनको?
मुगल काल में औरंगज़ेब के समय में भी कुछ पेट्रनेज जिन जगहों में चलता रहा था उन जगहों में चलता रहा। कुछ जो है जो इम्पोर्टेंट टेम्पल्स का जो डिस्ट्रक्शन जो उनके साथ में जो जोड़ा जाता है औरंगज़ेब को, आ, उसके भी अलग अलग किस्म के कारण जो है इतिहासकार देते हैं। कुछ जो है वो पॉलिटिक्स से जोड़ करके देखते हैं। हालाँकि ये आ, मान ये हमें समझना चाहिए कि दो समुदायों के बीच में जो डिफिकल्ट रिलेशनशिप हिंदू और मुसलमान के बीच में, वो आ, वो उस काल में भी थी। और ये हमें समझना चाहिए कि औरंगज़ेब आ, को ये ना समझ आया हो कि इसका एक जो है इम्पैक्ट समुदायों के आपसी रिलेशंस पर पड़ता है।
हम्म।
आ, ये कहना जो है थोड़ा सा मतलब it is
Difficult to believe हम्म।
it is difficult to believe कि औरंगज़ेब को ये नहीं समझ आ रहा है कि इतना मतलब अगर हम इस Gyanvapi, हाँ, इसके कारण जो है exactly कि ये सिर्फ एक पॉलिटिकल मूव है, ये कहना थोड़ा सा आ, आ, मतलब it is it is difficult to believe.
कि it is causing it is causing further further distancing between the two communities हाँ।
लेकिन हालाँकि लेकिन ये आ, इतिहास के शिक्षक के तौर पर आ, जो मैं कह सकती हूँ वो ये है कि जब हम आ, आज के समय में जो घटनाएँ जो पहले हुई हैं उनको रेक्टिफाई करने की कोशिश करते हैं कि हम दोबारा बनाएँगे या कुछ करेंगे, तो इतिहास का एक खास मकसद होता है, उस एक पर्पस होता है जो घटनाएँ पास्ट में हो गई उनको समझने के लिए।
हम्म। हम्म। कोई एक कट ऑफ़ पॉइंट तो होना चाहिए कि जिसके पीछे हम नहीं जाएँगे।
हाँ, अब हम उसको आज, हाँ, क्योंकि जो मुद्दे जो हैं इतिहास, जो इतिहास जो है आज के समय में पर्टिकुलरली मध्यकालीन इतिहास बहुत महत्वपूर्ण हो गया है। अगर आप देखें मीडिया में सोशल,
सबसे ज़्यादा कॉन्टेस्टेड हो गया, सबसे ज़्यादा उसी के बारे में बगैर पढ़े बगैर समझे हर एक का एक ओपिनियन है उस पर।
उसी के बारे में बात होती है। सब सब चाहे वो सोशल मीडिया है, चाहे वो टेलीविज़न है, चाहे वो फ़िल्में हैं, बिल्कुल उसमें अ, सबसे ज़्यादा बात जो है आज से 20 साल पहले, 30 साल पहले जो है, जो भी था, जो एक सोशल मीडिया तो नहीं था उस समय में, कॉलोनियलिज्म हमारे लिए एक बड़ा इंपॉर्टेंट मुद्दा था।
दुनिया का सोशल मीडिया सबसे बड़ा यूनिवर्सिटी इस मुल्क का।
हम कुछ साल पहले आज़ाद हुए थे, तो स्कूल के बच्चों को या कॉलेज में हमारे लिए एक बड़ा मुद्दा था कि हम गुलाम थे और आज हम आज़ाद हो गए।
जी। जी।
हुँ?
आज के समय में मैं देखती हूँ कि कॉलोनियलिज्म गुलामी का नहीं, उस गुलामी को जिसको हम गुलामी जिसको दरअसल कहना चाहिए जो कॉलोनियलिज्म है, हम उसके बारे में अब बात ही नहीं करते हैं।
तो गुलामी का पीरियड भी बढ़ गया मतलब 1200 साल का की गुलामी का पीरियड हो गया। हाँ। उसको तो हम मॉडर्नाइजेशन का दौर मानते हैं कि हम मॉडर्नाइज हुए उसकी,
हाँ, उसके बिल्कुल उसके बारे में हम बात नहीं करते हैं, उस उस पीरियड के बारे में हम बात नहीं करते हैं। उसको लेकर के अब हमारी डिफरेंट अलग अलग किस्म की थ्योरीज हैं।
क्योंकि उसके रिप्रेजेंटेटिव शायद हमारे समाज में आज है नहीं।
अब रिप्रेजेंटेटिव उसके समाज हमारे समाज में है नहीं। अब आप मतलब आप क्या करेंगे ब्रिटिश स्टेट को आप
क्योंकि आज तो मतलब हिंदुस्तान में एक सर्टेन परसेंटेज ऑफ़ मुसलमान दिखते हैं तो वो उनके रिप्रेजेंटेटिव हो गए।
बिल्कुल।
तो चुनाव जीतने के लिए हम जो दूसरे जो कम्युनिटी है, हिंदू कम्युनिटी, उसमें से अपने सपोर्ट को इंक्रीज करने का हमको एक तरीका दिखता है कि हम उसको विलीफाई करें।
बिल्कुल, तो उस अ, उस संदर्भ में मुझे ऐसा लगता है कि अ, हम जो हम बच्चों को भी क्लास में कहते हैं कि कोई भी सवाल जो है वो अपने आप नेचुरली नहीं उठता। तो किस समय में कौन सा सवाल ज़रूरी हो जाता है?
जी।
हम इतनी ज़्यादा बात मध्यकाल की क्यों करते हैं आज के समय में? हम akbar के बारे में, राणा प्रताप के बारे में, शिवाजी के बारे में इतनी ज़्यादा जो है आज हमारे समय के लिए ये इतने इंपॉर्टेंट हीरोज़ क्यों हो गए हैं? ये सोचना जो है इतिहास के छात्रों के लिए या जो लोग इतिहास में क्लेम करते हैं कि वो समझने की कोशिश कर रहे हैं, उनको उनके लिए ये ज़रूरी है कि वो ये समझने की कोशिश करें कि मध्यकाल आज के समय में हमारे लिए ज़रूरी क्यों हो गया है।
तनुजा जी, आपने मतलब बहुत ही एक एक इंपॉर्टेंट पॉइंट पे आके आपने इस अपनी बात को कंक्लूड किया कि समझना बहुत ज़रूरी हो गया आज की तारीख में कि ये सवाल अब इतनी तेज़ी से क्यों उठाया जा रहा है। मेरे ख्याल से औरंगज़ेब के बारे में आपने जिस तरह से समझाया कि हमको मल्टी लेयर्ड तरीके से देखना पड़ेगा, ब्लैक और वाइट में नहीं, लेकिन उनके ग्रे एरियाज़ को समझना पड़ेगा। तो हम हमारे साथ आके इस कार्यक्रम में बातचीत करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.
और मैं उम्मीद करता हूँ कि ये ग्रे एरियाज़ और ये जो सवाल क्यों उठाया जा रहा है, सिर्फ सवाल से नहीं जूझना, लेकिन उस सवाल से जुड़े हुए कि ये सवाल आज क्यों, ये क्यों बोला जा रहा है काशी विश्वनाथ टेंपल कॉरिडोर के इनॉग्रल में कि औरंगज़ेब, शिवाजी इस तरह के क्यों जक्स्टापोजिशंस हो रहे हैं। आप सोचिए इसके बारे में, आपको जवाब ज़रूर मिलेगा। ये कार्यक्रम देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।